इसमें जीम भी रहेगा और स्टुडियो भी इसी में रहेगी एक भाई आउर बता रहते हैं कि इसमें सीमिंग पूल भी रहेगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है अब सभी का एक और नई वीडियो में दोस्तों मैं फिलालू पटना गुंजन सिंजी के घर के पास सब्सक्राइब दोस्तों यह रहा घर का बाहर का डिजाइन देख सकते हैं कुछ इस परकार का डिजाइन है वर्न टू त्री फोर फाइप यानि कि पांच तल्ला भी या फाइप फूलवर तक और डिजाइन का तो बात कि जाए तो गजब यह अलग ही मतलब लूक दिया गया अध्यान जाएप गणपती वप्पा भी यह सबस्तों पहले पढ़ां भी यह बहीं कैसे हैं कैसे हैं कि पूजा हो गया घर तो बहुत ही भव भव बनाया वह इसके बारे में क्या कुछ बोलियागा सब हमारे जन्सकों का असिरबाद है सब जन्ता जन्रवगन का असिरबाद है अच्छा असिरबाद से सब सब्भव हुआ है कितने साल में लगभव यह बना भी यह बनाया इसको लगभवक देड़ साल से उपर लगया है दिगड़ साब पलोर जे बाकी बाद जीम और पोडियो भी इसी में रहेगी एक बहुत बहुत तरह के लोग भी बोल रहे कोई बॉल आट प्रप्या कोई आठ प्रप्या आठ भी बता जी लगभवक कितना लागत लगा कुछ अंदाज जो लगा है सब मनेजर के हाथ में ना सिर्वाद सब दर्सकों का अच्छा अब क्या कहें क्या खुलासा करना एक फूद देखने से पड़ा चलता है कितना लागत जो लगा है सब रहे का दिया और यहां पर हैं गनपती बप्पा इन्हीं के मर्जी से सब कुछ होता है इनको गोल लगी है और इनको जो दिल समांगता है उनको मिलता है न विया अच्छा गनपती पपा जी कहां पर तस्वीर लगा है कंटनीव है पर रहेंगे क्या सजावट के लिए सिर्फ गनपती जी हमारे घर के अंदर में विश्राम भगवान का ये मंदिर जो बना है अंदर में अच्छा यहां पर कुझा हो रहा है तो इसके बगल में एक मंदिर सिलाम भगवान सीता माई रच्वान भगवान हमाजी सबका इंटमेट बड़ा साथ चली बहुत बढ़िया भीया चलते हैं आपका घर दिखाते हैं अच्छा सबारी कीस है दोस्तों आप लोग देख सकते हैं एक ग्रांड फ्लोवर है और यहां पर गेस्ट लोग के बैठने के लिए सारा चेयर वेगरा वी आईपी चेयर लगा है और बहुत सारा कूलर लगा भीया इधर मीनी इंटर्टिर्मेंट के मालिक भीया बैठे हुए हैं गैसे भीया अब आप लोग घर के अंदर आचुके हैं और देख सकते है भीया नास्ता मिला नास्ता में क्या का है दिख सकते हैं एक लिट्टी है एक बर्फी काजू वर्फी है और दो तरह का मिठाई है पहले खाते है उसके पाद फिर पति आएंगा सुभ़ं भीया विठार नास्ता केसा ह तो दोस्तों नीचे वाला फ्लोर पे पुजा पाट चल रहा था तो हम अभी आ गए है सेकेंड फ्लोर पे ठीक है उसके वाद देख सकते है पता ना क्या क्या है इसी फिरिश कुलकार अखल है इसमें भैया अभी मतलब फिरिशिंग और भी करना बागी रहा चुका है घर में और दिखाते हैं आप लोग को बैक कमरा से यहां पर देख सकते हैं बेसिंग क्या लाजवाग बेसिंग है यह तो बहरा गोल्डन का है यह रहा कीचन ठीक है यह कीचन थोड़ा बहुत चालो हो चुका है यहां पर देख सकते हैं दोस्तों यह वाथ रूम यह है डिजाइनिंग सावर लगा हुआ अभी फिनेसिंग बहुत बाकि है भाई लेकिन लाजवाब है जो भी है लाजवाब है इधर उनके कुछ गेस्ट लोग आए हैं और यह एक बेडरूम बेडरूम का लुक देखिए देखिए और बेडरूम के अंदर है देख सकते हैं यह है इनका बात्रूम का लुक डिजाइनि में पैसा लगते हैं तो भाई लुक तो मिलेगा ना पैसा में होती है ताग पैसा कमाईएगा उसके बादेशन घर का अननन्द उठा पाईएगा यह अलमारी सब अभी बहुत फिनिसिंग करना वागी रह गया है ठीक है चलते हैं अभी हम लोग सेकंड फ्लोर पर चलेंगे और दिखाएंगे और लिफ्ट भी लगा है में मात इसमें वजिया देखिए इसमें लिफ्ट भी लगा हुआ है आप लिफ्ट के माद्दिन से भी आ सकते हैं जा तो यह आप लोग डिश्टार फोगए ना का करेंगा दिखाना जरूरी है कि भाईया के घर केशन बना लाए ऐसी चल रहा है ना गर भी दर नहीं लग रहा है आप लोग को चलिए बहुत बढ़िया है यह बंकरी इसको इसका थोड़ा सा देखते हैं कैसा बात रूम बात रूम से क्वास इसका लुक अलग है रहा है भाई बात रूम का मास्तबह को छ़लिए यह दो है लोग से फुर्पलॉर फहर बात पास क्वास का लुक किताым का कैसा अजया। इधर से भी खिड़की है बाहर का अनद ले सकते हैं दख सकते हैं उधर पापा करी ये को दिखाई दे रहे हैं जलिए और वोर फ्लोर पे भी काम बाकी है यहांपर लिफ्ट भी लगा हुगा है इधर भी यह बालकनी है खिड़की और 4 फ्लोर पर देख सक्ते भईया इस अब अब कबारी है महरें की काम चालू है ठीक है इसका सेलें भी बन रहा है डिजैणिग मतलब हर फ्लोर पे यह मिलेगा सबसे पहले ग्राउंड यहां पर लोग लएगा सोफा वेगरा बैठेंग लोग और एक दो एक किधर तीन रूम है दो बात रूम है एक कीचेन है ठीक है उसके बाद सबसे उपर फिर चलेंगे फाइब फ्लोर पर तो भी मैं आ चुका हूँ च नदली जाती है इस गली से आप आगा जाएगा तो रोड पर जा सकते हैं और यह जहना पर छठ का सीन के देख सकते हैं यहां पे झंडा लगा गुए है और यहां पे हैं पाणडी यहां पिजा कर देख सकते हैंलंव के माता से और दोस्तों इधर देख सकते हैं कुछी दिर बाद खाना पिना का विवस्ता है चालू होगा सभी लोग आएंगे भोजन करेंगे और तरह तरह का भोजन भी या नोनवेज भेज सारा मेटेरियल है कि देख रहे हैं संदार एक दम गोल्डन गोल्डन ठाली लगा हुआ है सबस्दों मैं चाहूं का तो अपर दिखाएंगे आइसे सब उठाके देखना पर रहा है